कहानी शुरू होती है और हम चंगल के पीच औपीच एक खेत को देखती हैं उनी खेतों में नैंसी नाम की एक खुबसूरत चमाल लड़की अपने खुदाई करवा रही होती है वहीं से थोड़ी दूर पर नैंसी का अंकल एक डायरी में उसके क्लाइट के नाम लिक रहा था ये देखकर हमें पता चलता है कि नैंसी धंदे वाली है और नैंसी पैसों के लिए किसी के साथ भी टपाठब कर सकती है और उसका अंकल ही उसकी दलाली करता है अब टपटप करवाने के बाद नैंसी ने अपने बड़े-बड़े संत्रों को कपड़े के अंदर शुपाया और अपने अंकल के साथ अगले क्लाइंट से मीटिंग के लिए निकल पड़ी पूरे दिन में इतनी खुदाई करवाने के बाद जाईर है कि नैंसी की कुफा खुद कर सुरंग बन चुकी होगी लेकिन उसके बावजुद भी नैंसी के पास क्लाइंट्स की कोई कमी नहीं होती जिससे हम चान पाते हैं कि नैंसी के पास कितने टैलेंट हैं और कितने बड़े बड़े ये हमें कहाने में आगे देखने को मिलेगा अब साम को खुदाई करवाने के बाद नैंसी अपने अंकल के साथ तेर सामान लेकर आई और उनका घर देखने के बाद हमें पता चलता है कि वो सब बहुत ही गरीब हैं और वहीं पर हम नैंसी के छोटी बहन मीसा और अंकल के बेटे रोकी को भी देखती हैं वो सब इतना सारा खाना देखकर बहुत ही खुसते अब डेनर हो जाने के बाद दारू की बोतल लेकर अंकल नैंसी के सारे दिन का हिसाब करने बैठा हुआ था तब ही वहां पर रोकी आता है नैंसी और उसका फादर क्या काम करते हैं उसका अब रही थी जो कि अभी अच्छे से नहा रही थी अब Nancy मस्ट डिपटो बनके सुब्य सुब्य अंकल के साथ अपने क्लाइन से मिलने पहुंची लेकिन उस क्लाइन्ट ने नैंसी को ऐसा पेला कि नैंसी जोर जोर से चिलाने लगी इधर अंकल वही बाहर खड़ा होकर दारू पी रहा था लेकिन जब क्लाइंट नैंसी की पीचे वाली गुफा में अपना ओजार घुसाया तब नैंसी रोने और चीखने लगी तब अंकल रूम के अंदर आया और उस क्लाइंट को रुखने के लिए बोला लेकिन वो क्लाइंट रुखने वाला कहां था फिर भी जैसे तैसे करके नैंसी उस क्लाइंट का हत्यार अपने गुफा से निकाल कर अंकल के पास आ गई इसके बाद अंकल और उस क्लाइंट के जड़प में उस क्लाइंट ने अंकल को बस थोड़ा सा धक्का ही दिया था पर अंकल का गला कट गया उस उस तरह से जो रोकी ने उन्हीं दिया था अब मोखे पर ही अंकल अपना दम तोड़ देती हैं जिससे पूरे घर में मातमवाला माहुल चा गया अब धीरे धीरे उनकी सारे पैसे भी खत्म हो रही थी लेकिन अंकल की फोन पर अभी भी करना पड़ा जो कि उसे मीटिंग के लिए बुला रही थी अब नैंसी अकेली तो जा नहीं सकती थी इसलिए रोकी उसके साथ जाने का फैसला करता है अब जेंगल में नैंसी अपने क्लाइंट के खोड़े को अपने गुफा में गुसवा रही थी और रोकी अंकल की तरह ड ऑनों उस आत्मी के पास तो पता चला आदमी उस कांव का पर्धान हैं और वह सबसे अमीर आदमी तो लेकिन उसकी EM kesat और birthday ये थी चलि बाफर निकाने के लिए उस ने नैंसी को बुलाया इस कांव करने के साथ ही नैंसी को ये बात राजभी भी रखनी होगी कि पर्धान का बेटा के है और वो इस काम के लिए उसे बहुत सारे पैसे भी देता है लेकिन कमरे में अंदर चाहते ही पर्धान के बेटे ने नैंसी के साथ अपटप करने से बना कर दिया तो उन दोनों ने एक प्लान बनाया कि नैंसी चिलाने की आवाज न अगले दिन रोकी ने पूरे गाओं में नैंसी के बारे में परचार कर दिया जिससे बहुत सारे मुझदूर नैंसी की कुफा में खुदाई करने आने लगे थे सब कुछ अच्छा चल रहा था उनके पास अच्छे खासे पैसे भी आने लगे थे पर तब ही एक दिन उनके इस संदे के बारे में पुलिस ऑफिसर सैमियल को पता चला तो वो तुरंत रोकी से मिला और उससे अपना कमिशन सेट किया इसके बात उसने भी नैंसी के टांगे उठा कर उसके मुलायम जिस्म के सवारी करी और खुदाई करने का इतना मज़ा उसे आज तक नहीं मिला था और यहीं सैमियल ने रोकी को भी अपने गे कॉंस्टेबल से इंटिमेट होने को बोला और मजबूरी में रोकी को भी ऐसा करना पड़ा और इस तोरान उसे काफी बार वो मिटिंग भी हुई क्योंकि रोकी ने ऐसा पहले कभी भी नहीं किया था अब ये सब होते हुए दो म महीने गुजर जाते हैं और अब रोकी भी काम की ओरतों के साथ मीटिंग्स लेनी लग गया था और अब इन दोनों भाई बहनने मिलकर पूरे काम में काफी तगड़ा वाला टपटप का काम चालू कर लिया था अब ऐसे ही एक औरत को पेलने के बात रोकी नैसी के साथ घर तब ही उनको रास्ते में सैमिल मिला और उनसे अपना कमीसल लिया और आगे बढ़ गया अब अगली दिन नैसी की काफी जादा तबीत खराब हो जाती है तो रोकी उसको कंबल उड़ाकर खुद बाहर दवाया लेने चला गया अब इसी तोरान सैमिल भी गाउन का दोरा कर तब ही उसे कॉले से घर जा रही एक यंग लड़की दिखाई देती है अब वो लड़की सैमिल को काफी ज़्यादा पसंद आ जाती है इसलिए वो उसके पीछे लग जाता है अब वो लड़की घर पहुचकर अपने कप्ड़े चेंज करती है और ये सब कुछ सैमिल भी चो स्टेबल के वोलेट से उसके सारे पैसे और उसकी महगी घड़ी अपने साथ ले जाता है अब उस घड़ी को बेचकर रोकी ने नैंसी की लिए सारे दवाईयों का इंतजाम कर लिया था और दवाईयां लेते ही नैंसी की हालत में सुधार भी होने लगा था अब नैंसी की बिमार होने की वज़े से रोकी को टपाटप का काम करना पड़ रहा था इसलिए रोकी ने परधान के बेटे जोस्वा को बुडा लिया जोस्वा भी बड़े प्यार से नैंसी का ख्याल रख रहा था वहीं दूसरी और रोकी ने उस कॉंस्टेबल की चुराई हुई घड़ के साथ जबर जस्ती नहीं करना चाहता बलकि वह उसकी मर्जी के साथ ही उसके साथ टपाटप करना चाहता था उधर दूसरी तरफ रोकी के घर ना आने से घर का खर्चा निकालना मुश्किल हो गया था यहां तक कि सभी तुकानदारों ने फीटिक को उठार देनी से मना कर इधर खुद की फटी पड़ी थी तो वो उसकी help कैसे करता अब उन दोनों में चल रही बाते सेमियल सुन लेता है और वहां गुस्से में आता है और अमाया को अपना खोफ दिखाने के चकर में उसने रोकी की जमकर कुटाई कर दी और फिर वो रोकी को धमकाता भी है कि अगर वो अपना मूँ नहीं खोलेगा तो जिंदा रहेगा तब ही वहां सेमियल का एक दोस्त आता है जिसकी बातों में आकर सेमियल ने अमाया के कप्रों को चेंज करवाया और साथी उसके संत्रों को भी टच किया अब ये सब देख रोकी को बहुत बुरा लगता है लेकिन अभ उसके पास पैसे नहीं बचे थे क्योंकि उसके सारे पैसे नैंसी के दवाईयों में लग गए थे अब सैमियल ने पैसे कमाने का दूसरा तरीका निकाला जिसमें उसने डाइरी से नंबर लेकर एक क्लाइंट को फोन लगाया और उसको पुलिस स्टेशन बुलाया और उसको उसक्लाइंट को मार मार के वहां से भगा दिया ये देखकर रोकी इतना तो समझ गया कि सैमियल भी अमाया की थोड़ी बहुत फिकर तो करता है इसलिए उसने सैमियल को बोला कि ये काम वो और उसकी बहन उसके लिए करेंगे जिसके लिए उसे नैंसी को यहां बुलाना तो नैंसी भी तुरंत पुलिस टेशन के लिए निकल पड़ी इदर रोकी ने अमाया को समझाया कि उसकी बहन चल्दी ही यहां आएगी और वो सब यहां से बाहर होंगी लेकिन नैंसी के आते ही सैमियल ने उसे भी अमाया के साथ जेल में बंद कर दिया नैंसी को कुछ भी समझ में नहीं आता कि यहां यह सब क्या चल रहा है अप रोकी ने नैंसी को समझाया कि उसे हमाया को सायमिल और गाप करने के लिए और चांच्छ पर बहौदूहुआ आमाया के उपर उपर से ही मजे ले रहा था लेकिन तब ही वो एग्रेसिव हो गया और उसने अमाया की दोनों गुफाउं के चम कर खुदाई कर दी अब आमाया की चेखी पुली स्टेशन के बाहर तक घुंज रही थी वहीं अमाया की चेखी सुनकर नैंसी और रोकी भी काम हुटे अब आमाया को अच्छे से पेलने के बाद सेमयल निया उसे और फिर उसे जिल में छोड़ दिया जहां नैंसी ने उसे कुछ पेंड की र Cole this अहीं प्रकी सामने अमाया के सामने ही नैंसी को अपने हत्यार पर बेठा लिया और जैसे नैंसी उसके हत्यार की सवारी कर रही थी वैसे ही अमाया को सीखना था लेकिन इसी बीच जब सैमियल जन्नत की सैर करने वाला था उसे बीच नैंसी ने उस तरह से सैमियल का गला कार दिया और जल्दी से पर सैमियल की मौत हो चुकी थी। इसलिए वो तुरंत अपने घर गए और वहां से सारा समान पैक करके वहां से निकल गए। इतनी देर में वहां जोस्वा भी अपने कार लेकर आ गया था। क्योंकि वो भी इस काम को छोड़कर अपनी लाइफ इंजोई करने जाना चाहता है झाल